Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है डिफरेंस बिटवीन Water Chestnut यानी सिंगाड़ा एंड चेस्टनट। वैसे ये दोनों ही फल आकार और खाने की दृष्टि से एक समान हैं, परंतु ये दोनों ही दो अलग जाति के दो विभिन्न भौगोलिक क्षेत्रों में बहुत प्रचलित हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले है ये सिंगाड़ा, और यहाँ है ये ताज़ा सिंगाड़ा, ये सूखा हुआ सिंगाड़ा, और ये इसी सिंगाड़े को हमने उबाल कर रखा हुआ है और यहाँ उबले हुए सिंगाड़े के छिलके उतार लिए हैं। सिंगाड़े को अंग्रेजी में Water Chestnut कहा जाता है क्योंकि यह पानी के नीचे उगता है। इसे जलफल या पनिया फल के नाम से भी जाना जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम Trapa bispinosa है। इस सिंगाड़े को इन विभिन्न रूपों में उपयोग में लाया जाता है और सूखे सिंगाड़े के आटे का प्रयोग विभिन्न प्रकार के व्यंजन बनाने में होता है। सिंगाड़े में अनेक पौष्टिक तत्व जैसे कैल्शियम, पोटेशियम, सोडियम, जिंक तथा अन्य विटामिन होते हैं। इसको सात्विक भोजन की श्रेणी में रखा गया है। इसका उपयोग व्रत में भोजन के रूप में भी होता है। यह सिंगाड़ा पूरे साल भर उपलब्ध नहीं रहता है, परंतु अपने मौसम में यह हर मोड़ या हर फल या सब्जी की दुकान पर उपलब्ध रहता है। सिंगाड़े का मूल्य आपके शहर या गांव पर निर्भर करता है, परंतु दिल्ली में हमारे घर के आसपास की दुकानों में ये साठ रुपए प्रति किलो के हिसाब से मिल रहा है। आज का दूसरा फल है ये चेस्टनट, जो मूलतः दक्षिण यूरोप के भूमध्य सागरीय क्षेत्रों तथा एशिया माइनर यानी तुर्की के आसपास की उपज है, परंतु आज यह यूरोप तथा एशिया के अन्य देशों में भी उपलब्ध है। भारत में ये निचले हिमालय के क्षेत्रों में उगाया जाता है। इसका हिंदी नाम शाहबलूत है, जो हमने इंटरनेट से पढ़ा है, परंतु इसके हिंदी नाम को हमने किसी पुस्तक में नहीं पाया है। यह चेस्टनट Castanea वैज्ञानिक नाम के पेड़ों के समूह से प्राप्त कटीले फल का बीज है। ये चेस्टनट का कच्चा स्वरूप है और कच्चे में ये अंदर से ऐसे दिखता है। आप जब इसे देखेंगे तो पाएंगे इसकी ये जो ऊपरी परत है वो अच्छी खासी मोटी है। ये चेस्टनट का भुना हुआ स्वरूप है और ये उसका छिलका निकालने के बाद ये अंदर से ऐसा दिखता है। इस भुने हुए चेस्टनट में आप देख रहे होंगे इसमें दो परत की छिलका होता है, एक थोड़ा मोटा सा, उसके अंदर एक हल्का छिलका जो इसके साथ चिपटा सा रहता है, जैसा आप यहाँ भुने हुए में देख रहे होंगे। चेस्टनट की भुनने की प्रक्रिया आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही होगी। यह फल विदेशों में मुख्यतः यूरोप में सड़क किनारे पटरी पर भूनकर बेचा जाता है, जैसे हमारे यहाँ भुनी शकरकंदी, सिंगाड़ा या फिर भुनी मूंगफली बेची जाती है। हमने भी चेस्टनट को पहली बार स्विट्जरलैंड में लेक लुसर्न के पास बिकते हुए देखा था। आकार में तो यह थोड़ा सिंगाड़े जैसा है और जलपान की तरह खाने के कारण यह सिंगाड़े के और करीब हो जाता है। यूरोप में इसको सुखाकर इसके आटे का उपयोग अनेक व्यंजन बनाने में होता है।
और इसके इस तरह के रूप से भी अनेक व्यंजन बनते हैं। Chestnut में बहुत कम मात्रा में वसा होता है। इसमें calcium, magnesium, phosphorus, potassium, sodium और अच्छी मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है।
कच्चे चेस्टनट का स्वाद भीगे हुए बादाम जैसा लगता है, किंतु भुने हुए चेस्टनट का स्वाद मीठे कटहल के भुने बीजों से मिलता जुलता है। परंतु यदि आपने भुने कटहल के बीज का सेवन नहीं किया है तो हम कह सकते हैं ये लगभग मीठे भुने बादाम जैसा लगता है। कुल मिलाकर इसका यह भुना स्वरूप काफी स्वादिष्ट लगता है। शायद इसलिए यह अक्सर इसी भुने स्वरूप में ही ज्यादा प्रचलित है।
यह चेस्टनट सिंगाड़े के मुकाबले मीठा होता है।
दिल्ली में ये फल केवल उन्हीं फल विक्रेताओं के पास उपलब्ध है जो विदेशी फल रखते हैं। डिपार्टमेंटल स्टोर्स में ये फल टिन में भी उपलब्ध है। दिल्ली में इसका मूल्य चार सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से शुरू हो जाता है। यदि ये फल आपके क्षेत्र में उपलब्ध है या फिर आप इसका उपयोग करते हैं तो यह जानकारी हमारे साथ अवश्य साझा करें।
ये दोनों ही फल एक दूसरे से भिन्न हैं, परंतु जहां ये उपलब्ध हैं वहां इनके खाने पीने का तरीका लगभग एक समान है। और हम आशा करते हैं आज की हमारी सिंगाड़े और चेस्टनट की ये झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.